नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मनोज कुमार और मैं आज लेके आया हूँ परसंटेज का एक ट्रिक, ठीक है, परसंटेज सभी को पता है क्या है नहीं है परसंटेज, लेकिन मैं आप उसी परसंटेज को जो आप जानते हैं, उसी में एक ट्रिक खोज के लाया हूँ, आप उस अगर देख लेते हैं, ठीक है? तो कोई भी percentage का जो है, सवाल है, percentage निकालना है, किसी भी digit का percentage निकालना है, वो अपने माइंड में, इसी माइंड में आप कलकुलेट कर सकते हैं, और कलकुलेट करके निकाल के बता देंगे, except, कि इसका सक बता देंगे, इसका की और बाते हैं देखते हैं क्या है तो हम लोग tricky और बार रहे हैं और देख रहेể each individual ठीक है और cent जो है cent का मतलब होता है hundred ठीक है तो hundred में कितना percentage का मतलब होगे hundred में कितना अगर किसी में कितना है तो hundred में कितना उसको मैं detail में जाएंगे अभी मैं एक example ले रहा हूँ फाले example मैं क्या ले रहा हूँ 15% of 18 अभी 80 का पंदरे परतीसत क्या है कितना होगा अगर आपको बताना है ठीक है तो हमको इसको detail में जाएंगे अगर अजसी की बात बोले तो किसी भी अंक का अगर 100 परतीसत बोले तो वही अंक हो जाता है अगर 80 पर बात करेंगे और 80 का बोलेंगे 100 परतीसत 100 परतीसत 80 का कितना होगा तो 100 परतीसत 80 का 80 ही होगा उसमें कोई doubt नहीं है क्योंकि हमको पता है किसी भी संख्या का 100 परतीसत वही संख्या होता है अगर बात करें 50% तो 80 का जो है आधा कर देंगे तो वह हमारा निकल जाएगा 50% अगर वहीं बात करें 10 परतिसत की तो 80 का जो है एक अंके के बाद 10 अमलब डाल देंगे तो वो निकल जाएगा 8 परतिस 8 हो जाएगा और 5 का परतिसत बोलेंगे तो 10 का जो आधा कर देंगे तो वो निकल जाएगा हमारा 5 परतिसत ठीक है और एक की बात बोलें तो इसका जो है 2 अंके बाद 10 अमलब डाल दो तो 1 परतिसत हो जाएगा ठीक है तो इस टेवल को हम लोग देखेंगे और भी डिटेल में जाएगे देखेंगे पहले आप देख लिजे इस एकजांपल को ताकि आपका डिटेल माइंड पर फ्री हो जाए और 80 का जो अगर दो भाग में बाद देंगे 80 को 15 परतिसत निकालना है तो 15 को लिख देंगे 10 प्लस 5 दो भाग में इसको बाद दिया और डिखाल दिया 10 प्लस 5 से लिख दिया 10 प्लस 5 पंद्रे होता है 80 का आप 10 परतिसत निकालेंगे और 80 का प्लस 5 परतिसत निकालेंगे जो कि हम लोग 10 परतिसत और 5 परतिसत आसानी से निकाल सकते है तो दोनों को लिख देंगे और दोनों को जोर देंगे तो हमारा निकल जाएगा 80 का 15 परतिसत निकल गया बार है थे इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं चलिए मैं इसको detail में बताता हूं इसमें कुछ समझ में नहीं आ वा तो मत समझ में आने देजए next example मैं लेता हूं उसमें आपको detail में बता रहा हूं अभी क्या बोल रहा है 60% of 84 84 का 60% نکالنا है कैसे निकालेंगे वही करेंगे जो अभी किये है अभी 84 पर चलते हैं 84 का 100% बताईये कितना होगा 84 का 100% वही होगा जो digit है 84 का 100% 84 ही होगा अगर इसका बात करें 50% की 84 का अगर 50% की बात बोले तो 50% कितना होगा इसका अगर दो भाग में बार देता, 84 divided by 2 कर देंगे, तो हमारा निकल जाएगा 50%, तो 42 हो गया, 42, ठीक है, 50%, अगर वहीं बात करें 10%, तो एक अंके के बाद the sum of डाल देना, कुछ भी डिजित हो, एक अंके के बाद the sum of डाल देना, तो वो 10% निकल जाता है, और हमारा हो जाता 8.4, 84 का 10%, 8.4, अगर यहीं पर 5% बोले, तो 5% इसका अधा कर देंगे, तो 5% निकल जाएगा, अगर 1% बोला जाए, दो आंके बाद the sum of डाल देना, दो आंके बाद the sum of डाल देना, तो 1% निकल गया, तो यह जो है table, यह table आप निकाल सकते हैं, ठीक है, और mind में बठा होता है, 84 का, ठीक है, तो इसको तोर देंगे, हम लोग दो भाग में बार देंगे, 60 को, क्या चीज में बाटेंगे, 50 प्लस 10, 50 प्लस 10 कितना होता है, 60 होता है, ठीक है, तो 60 हो गया, तो 84 का 50 परतिसत पता है, कितना होता है, 42 होता है, और 84 का 10 परतिसत की बात बोले, तो 8.4 होता है दोनों को लिख लेंगे दोनों को जोड़ देंगे तो हमारा एंसर निकल जाएगा easy way में निकल जाएगा और आसानी से निकल गया ठीक है तो आगे क्यों बढ़ते है और example क्यों बढ़ते है अगर यह समझ में नयाद मैं फिर से बता रहा हूँ ठीक है क्योंकि यह practice है practice करेंगे तो होगा आगे देखते हैं percentage अभी बोलते हैं 98% of 680 680 का 98% निकालना है 990 परतीसत निकालना है 680 का कैसे निकालेंगे कैसे निकालेंगे अभी तक चितना कि यह वही करेंगे कुछ changes नहीं है 680 है 680 का 100% बता दीजी आख मुंद करके आप बता सकते हैं 680 का 100% कितना होगा हमको पता है जिसी डिजीट का 100% वही डिजीट होता है उसमी change नहीं करना है 680 का 100% 680 ही होगा अगर यहीं बात करते हैं 50% की तो इसको आधा कर देंगे यहां आधा कर देंगे तो 680 का आधा कर दिए तो हमको 50% निकल गया अगर वहीं बात करें 10% की तो एक अंके बाद 10 समय該फ डाल देंगे तो acord निकल गया 10% में निकल गया छेसो असी का पांस परतिस्द आपको पता है इसका अधा कर देंगे तो हो झाएगा 5% निकलना गया 1% की बाद बोले 2ंG के बाद समलब डाल दीजिए तो निकल गया 1% तो अभी क्या करेंगे इसको तोरेंगे 990 को है किस तरह तोरेंगे 680 के लिए अभी 990 को दो बाग में तोरे 100 पता है 100-2% की यह 100-2% का 60-2% क लिए तो 98% निकल जाएगा ठीक है इसको और एक बार तोड़ देते हैं क्योंकि टू है तो मैंनेस वन मैंनेस वन कर देंगे ठीक है तो 100% पता है 600 का कितना होता है 1% मुझे पता है कितना होता 600 का तो दोनों को लिख लेंगे लिखने के बाद इसको solve करेंगे तो हमारा निकल जाएगा 664 तुपल 6.4 तो ये हमारा जो हो गया निकल गया सही है आगे की और बढ़ते हैं अगर नहीं समझ में आया कोई बात नहीं मैं एक बार और बता रहा हूँ फिर सिब देखते हैं ठीक है अगर percentage की बात बोल रहा है बोलेंगे 56% of 440, 440 का 56% कितना होगा ठीक है ये हमको निकालना है इस पार देखिया है गौर से ठीक है अभी बताए 440 का 56% निकालने के लिए हम लोग 440 का पहले 100% निकालने ये concept में बता रहा है इसको ज़र लिखने की ज़रत नहीं है फिर भी आपको बार बार बता रहा ह ठीक है तो 440 का 100% चार सोचालिस हो जाएगा 50% इसका आधा होगया 220 हो गया 10% जो है इसके एक अंकिके बाद 10.94 होगा तो 44 है और 15% का बात बोले है दसứngका का जो आया उसको आधा कर देंगे तो 5% निकल गया और 1% की बात बोले है यहां का यहां का यहां दो आंके बाद 10 संगलों बैढ़ा देंगे हैं तो अब जो है मिडिकी तो तो दोरेंगे छप्पन म निकालक निकालेंगे तो छप्पन लीए से लिखे 50% प्लस 5% प्लस 1% ठीक है तो तभी को जो रहेंगे तो 56 अब 440 का 50% निकालेंगे 440 का 5% निकालेंगे 440 का 1% निकालेंगे और तीनों को पता है मुझे कैसे निकालते हैं 50% कैसे निकालते हैं 5% कैसे निकालते हैं 1% कैसे निकालते हैं तीनों को लिख के यहाँ पे लिख देंगे और तीनों को जोर देंगे जोरने के बाद जो 246.4 हो गया यह हमारा हो गया answer ठीक है तो अभी क्या है इसमें मैन हमारा character क्या है यह आपके mind में रहना चाहिए यह जितना fast आप अपने mind में निकाल सकते हो अतना fast आप example बना सकते हो ठीक है तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर कुछ डाउट हो कुछ भी हो तो जरूर कॉमेंट बॉक्स में लिखिएगा धन्यभाद थैंक यू